Doctors ने पूरा बॉडी चेकअप कर लिया, सब कुछ चेकअप कर लिया, बोले कुछ नहीं है इसमें तो नथिंग। हनुमान जी के वहाँ गए, बालाजी के उसने जो है बोला दान दो, मैंने कहा लो सौ रुपये का दान मांगा, मैंने कहा एक हज़ार पकड़ो महाराज, यदि कुछ हो जाए तो मैं अभी सारी रात मेरे एक टांग पे खड़ा रहूँगा, यदि कैसा भी कुछ भी यदि इसमें होता है वो करने को तैयार हूँ, फुल्ली डेडिकेटेड। कोई कहता ना पाकिस्तान चला जा, पाकिस्तान जाने को तैयार था, कोई बोला अमेरिका चला, अमेरिका जाने को तैयार था, कोई कहते ये कर दे वो करने को तैयार था, लेकिन ऑल इन वेन, कोई लाभ नहीं मिला। हम नॉर्मल वो देवी देवता हनुमान जी, शिव जी, कोई शनिदेव शनिवार को चढ़ा दिया, कोई किसी को भी जो आया सबको पूछते थे, ऑल मतलब जितने भी देवी देवता हैं सबकी पूजा करते थे हम।
सर, इतनी देवी देवताओं की भक्ति करने से आपको क्या लाभ प्राप्त हुए?
सर लाभ तो मैंने पहले आशा करी नहीं थी, लेकिन जब एक ऐसा टाइम आया कि जब लाभ का एक टाइम आ ही गया कि जब देवी देवताओं को अपना प्रभाव दिखाना चाहिए था, जब भी नहीं दिखाया, तो वो जब टाइम आया, when that time just came, I just was totally puzzled कि what to do. Then I just went to all, मतलब जितने भी भोपा, सियाने, तांत्रिक वांत्रिक, देवी देवता, कुछ नहीं छोड़ा मैंने, जितने भी हैं। फिर हार गया। फिर मैंने सोचा लास्ट में कि भाई अब पहले तो पढ़े लिखे वाली बात करी हमने, जैसा कि सब करते हैं, पढ़े लिखे लोग क्या बोलते हैं कि अरे देवी देवता, भगवान, भूत प्रेत, इनसे विश्वास नहीं करते हैं। एजुकेटेड होने के नाते मैं पढ़ा लिखा आदमी हूँ, तो मैं सबसे पहले क्या सोचूंगा कि first I should go to a good doctor. Good doctor को दिखाया आपने? तो मैंने कहा बिल्कुल क्यों नहीं दिखाया। सबसे पहले first of all I went to a very popular doctor in Rockland hospital Manesar. I was admitted there and you know there was nothing. Doctors ने पूरा बॉडी चेकअप कर लिया, सब कुछ चेकअप कर लिया, बोले कुछ नहीं है इसमें तो नथिंग। तो मैंने कहा ओके कोई बात नहीं। फिर जब डॉक्टरों ने सब कुछ कर लिया, फिर मैंने कहा चलो दूसरा डॉक्टर बदलते हैं भाई, हो सकता है ये डॉक्टर सही नहीं हो। फिर दूसरे डॉक्टर गए, उसने कहा कुछ नहीं, नथिंग, एंजाइटी है, कुछ है। तीसरे गए, चौथे गए, कम से कम मैंने करीब पंद्रह डॉक्टर, अलवर के तो इतने भी फेमस डॉक्टर, और इस doctor Solanki hospital Alwar, famous जो डॉक्टर हैं, जितने भी दिमाग वाले डॉक्टर जितने भी फेमस, सबको दिखा लिया। सबको दिखाने के बाद फिर सबने अपना अपना ट्रीटमेंट भी कर लिया। तीन चार महीने तक उनकी टोटल दवाई ली। पहले एक को देखा कुछ नहीं, दूसरा, तीसरा, काफ़ी मतलब महीनों तक, मतलब एक साल तक मैं इससे परेशान रहा, पूरा नेट एक साल। उसके बाद लास्ट में फिर मैंने कहा कि क्योंकि मैं एक पढ़ा लिखा आदमी हूँ, तो कोई क्या कहेगा कहाँ जा रहा है ट्रीटमेंट कराने, तो मैंने कहा भाई बहुत बढ़िया हॉस्पिटल जाऊँगा पढ़े लिखे होने के नाते। तो हॉस्पिटल वाले जब फेल हो गए, अब कहाँ जाए, अब क्या बचा हाथ में, नथिंग। मैंने कहा भाई अब तो भाई भोपा, सियाने, तांत्रिक, ओना टोना जो भी कर सकता है कर ले। मैंने फिर हाथ अपने बिल्कुल एकदम मैंने रिमूव कर दिया। मैंने कहा अब तो कुछ नहीं, अब तो भोपा के पास ही चलो भाई। सब जगह घूम लिए, किसी ने मुर्गा काट दिया, हनुमान जी के वहाँ गए, बालाजी के उसने जो है बोला दान दो, मैंने कहा लो सौ रुपये का दान मांगा, मैंने कहा एक हज़ार पकड़ो महाराज, यदि कुछ हो जाए तो मैं अभी सारी रात मेरे एक टांग पे खड़ा रहूँगा, यदि कैसा भी कुछ भी यदि इसमें होता है वो करने को तैयार हूँ, फुल्ली डेडिकेटेड। कोई कहता ना पाकिस्तान चला जा, पाकिस्तान जाने को तैयार था, कोई बोला अमेरिका चला, अमेरिका जाने को तैयार था, कोई कहता ये कर दे वो करने को तैयार था, लेकिन ऑल इन वेन, कोई लाभ नहीं मिला।
सर, आप हर जगह से थक चुके थे, कहीं भी आपको लाभ प्राप्त नहीं हो रहे थे, फिर आप Sant rampal ji maharaj के शरण में कैसे आए सर?
यू नो एक्चुअली क्या है कि एक मेरा एक फ्रेंड था जो कि सत साहिब इंस्टीट्यूट अभी फ़िलहाल अलवर में चला रहे हैं, तो उस दोस्त ने मुझसे कहा कि भाई ऐसे ऐसे मैंने एक गुरु जी से नाम ले रखा है। मैंने उसका एक बार 2013 में interview देखा था Sant rampal ji maharaj का, उसमें एक बहुत इस तरीके की घटना थी जैसा मेरे साथ हो रहा है कुछ, इसमें अजीबो गरीब चमत्कार ऐसी कुछ बातें हो रही थी। तो मैंने कहा यार एक बात बता, तुम्हारे गुरु जी हैं वो भी तो कुछ ऐसा ही करते हैं। तो बोला हाँ, लेकिन मैंने कहा लेकिन वो तो जेल में है। तो बोला आप जेल वेल छोड़ो। तो मैंने कहा यार उनका मैंने ज्ञान पढ़ा था, एक बुक एक आई थी message to devotion trader, one of my student gave to me that book and I read that book and that was totally you know unique knowledge in this world and I was very impressed because of that book. So but I didn't know where to go, रास्ता मुझे मालूम नहीं था, किताब तो मैंने पढ़ ली लेकिन नाम कहाँ से लूँ, किसके पास जाऊँ, ऐसा किसी ने नहीं बोला। एक मेरा पुराना स्टूडेंट था, उसने मुझे दी कि सर आप ये इस बुक को एक बार आप पढ़ के देखिएगा। बहुत ओल्ड एज मैन थे वो, इंग्लिश में मैं पढ़ाता था, स्पीकिंग करता था, तो उन्होंने मुझको इंग्लिश में ला के दी थी। तो मैं बहुत प्रभावित हुआ और मैंने कहा it's a very good book. तो उन्होंने आगे का रास्ता उन्होंने बताने में थोड़े झिझक गए, वो झिझक गए। अगर उस टाइम मुझे बताए तो शायद मैं पहले ही 2014 से पहले ही मैं शायद नाम ले लेता 2013 में ही। लेकिन बस वही है, बहुत अच्छी बुक है, बहुत अच्छा ज्ञान है, सब कुछ है, लेकिन वो टाइम नहीं आया था ना, तो इसलिए मुझे वेट करना पड़ा। फिर लास्ट में जा कर के फिर मैंने उस दोस्त से मैंने पूछा कि मैंने कहा आप वो तो जेल में है, तो बोला जेल वेल छोड़ा, आप एक बार उनकी नॉलेज देखो और आज भी वही चमत्कार हो रहे हैं जैसे पहले हो रहे थे। तो मैंने कहा अब तो जैसे ही उन्होंने ये बात कही वैसे एकदम मेरा दिमाग एकदम बिल्कुल कंफ्यूज टोटली। मैंने कहा ये सही है बिल्कुल, कैसे भी करके मुझे, मुझे नहीं मालूम था वो जेल में होने के बाद भी ऐसे हो रहा है, नाम मिलता है। जैसे मुझे पता पड़ा, मैंने कहा अलवर में कहाँ पर है पता, फटाक से बताओ अलवर में कहाँ पर है। तो उसी दिन से, उसके अगले दिन से ही अलवर में पहला नामदान खुला था और पहला व्यक्ति शायद मैं ही था उसमें। तो मैंने फटाक से मैंने उनसे कहा जयपुर, दिल्ली, बम्बई कहीं भी जाना पड़े मुझे, यदि ऐसी नाम व्यवस्था है तो मुझे पहले लेके चलो आप। तो उन्होंने फटाक से मुझको बताया और मैंने उनसे अपने सारा दुख जितना भी रोना था मैंने रो दिया, भाई साहब ऐसी बात है। वो बोले कुछ नहीं होगा, सबसे हो जाएगा, डोंट वरी अबाउट दैट। तो मैंने कहा ठीक है। फिर उसके बाद मैंने Sant rampal ji से मैंने वहाँ पर नाम दीक्षा ली।
सर, Sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको क्या लाभ प्राप्त हुए?
Sant rampal ji maharaj की नाम दीक्षा लेने से मुझे ये एक पहला लाभ तो ये हुआ कि मेरे जो बॉडी में एक बीमारी थी, सारे घर वाले मतलब पूरी तरह परेशान हो गए थे कि अब इनका क्या करना है, क्या करना है। मुझे डेली ऐसा ही लग रहा था कि कल मरा कल मरा, अब मरा, आज मरा, परसों मरा, और बीमारी का कोई डायग्नोसिस नहीं, किसी प्रकार का कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा था। भोपा से कर करके पूरी परेशान हो गए थे, डॉक्टर सबसे पहले चेक करवा लिया था। तो कुल मिलाकर के इस पूरे जो बीमारी से जब मैंने नामदान लिया तो फिर मैंने क्या डेढ़ से दो महीने लगभग मैंने एक मंत्र का जाप किया। मैंने अपने दोस्त से कहा कि क्या आप सही बता रहे हो? उसने कहा बिल्कुल सही बता रहा हूँ। और फिर पहले तो थोड़ा बहुत विश्वास तो करना ही पड़ता है। फिर वो धीरे धीरे एक से डेढ़ से दो महीने जैसे मैंने धीरे धीरे जैसे मंत्र का मैं जाप करता रहा तो बाद में अचानक से मुझे फील हुआ कि अरे मेरी ना तो मेरे कोई सांस में कोई प्रॉब्लम रही है, अचानक से मतलब मुझे फील हुआ। और ना मेरे एकदम बैक में मैंने सारे बॉडी का मैंने करवा लिया था, एक्सरे कम से कम चार चार बार तो एक्सरे करवा लिया, और एक्सरे से कुछ नहीं, मैंने पूरा एम आर आई तक कराने की पूरी प्लानिंग में था। और मैंने काफ़ी से ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टरों से जो है सलाह ली, सबने यही कहा भाई तेरे पूरी बॉडी का ही चेकअप होगा, लेकिन उसमें भी कुछ नहीं निकलेगा, क्योंकि हमें श्योर है जो तेरी बॉडी के जो साइन है उस हिसाब से तुझे कोई इस बीमारी नहीं है। लेकिन वो तो मैं जानता हूँ, वो कहते हैं ना जाके पैर न फटी भी भाई सो क्या जाने पीर पड़ाई, तो वो तो मेरे को पता लग रहा था कि मेरे अंदर क्या हो रहा है। जनता तो कह रही है कितना हेल्दी आदमी, कितना ये है, कितना वजन है, सब कुछ बढ़िया है, सब कुछ फिट है, लेकिन अंदर से तो मैं मरा जा रहा था। एक दिन तो रात को ऐसा लगा कि मैं आज मर गया, मेरा गर्दन घुट गई होती, और मैं वाकई में मरने की हालत, मेरी हार्ट बीट इतनी तेज कि कोई कुछ नहीं कहे। बोले भाई ये तो तेरे पता नहीं क्या बीमारी है, कोई कोई रास्ता हो तो कोई बताए। और लास्ट में जाकर के जब संत रामपाल जी का नाम लिया तो उन्होंने उन्होंने तो मरने के बाद तक पूरी जर्नी क्लियर कर दी। जब पूरा रास्ता ही क्लियर हो गया, जब कोई बाधा ही नहीं, जब सब कुछ सेट हो गया दिमाग में, भाई ये है एक्चुअल स्पिरिचुअल नॉलेज। उस दिन से बाद फिर धीरे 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 मेरा ये पूरी बीमारी अपने आप जड़ से गायब हो गई। आज मैं पूरी तरह स्वस्थ हूँ, मुझे ये भी नहीं पता मेरे शरीर में कोई बीमारी कैसी भी थी। तो ये मेरे लिए सबसे बड़ा एक लाभ प्राप्त हुआ है, जो कि इससे मेरा विश्वास बहुत बिल्कुल दृढ़ हो गया कि मैं जब परमात्मा इतना कर सकते कुछ भी कर सकते हैं, one and he is totally right. इसके अलावा मुझे आध्यात्मिक नॉलेज हुई है पूरी, गीता, वेद, रामायण, ये जो अठारह पुराण और ये जो शास्त्र जितने भी होते हैं हिंदुओं के, मुस्लिम के, ईसाइयों के, बाइबल वगैरह, ये सारे जो हमको है पूरे जो इनका शास्त्रों का पूरा टोटल हमको एक ज्ञान प्राप्त हुआ है, जो एक सामान्य इंसान के बस की बात नहीं है पूरे जीवन में। और हमें इतनी सी उम्र में इतना एक गंभीर ज्ञान हमें प्राप्त हुआ है, ये मेरे लिए एक बहुत लाभ है।
सर, आप पढ़े लिखे हैं और पढ़े लिखे लोगों का ये अक्सर ये मानना होता है कि उनका अध्यात्म में बहुत कम रुचि होती है, वो भक्ति नहीं करना चाहते हैं। सर, ये बात कहाँ तक सही है?
सर, पढ़े लिखे क्या जब कहते हैं ना, जब बीमारी जब सर पर आती है तो सब पढ़े लिखे सबसे पहले भागते हैं। तो ये तो सब एक बेकार की बात है कि पढ़े लिखे जो है भगवान या फिर देवी देवता, ये सब एक दिन पढ़े लिखे सबसे पहले भागेंगे, क्योंकि आवश्यकता भगवान की पढ़े लिखे को भी है, एक अनपढ़ गंवार एक मजदूर को भी है, और एक आईएएस को भी है। तो जब बीमारी होती है, हार्ट बीमारी हो रही है, आजकल कैंसर हो रही है, कितनी भयंकर भयंकर बीमारी बन रही है, तो पढ़े लिखे लोग तो सबसे पहले चपेट में आ रहे हैं।
तो पढ़े लिखे लोग तो तुरंत समझ जाते हैं, बाइबल पढ़ के देख लो फलाने पेज पे फलाने ये लिखा हुआ है, तो पढ़े लिखे लोग तो इस टाइम पर सबसे ज़्यादा आकर्षित हो रहे हैं। अकॉर्डिंग टू मी, मेरे अनुसार तो ऐसा ही है कि पढ़े लिखे लोग इस टाइम सबसे ज़्यादा आकर्षित होंगे, क्योंकि Sant rampal ji maharaj जो हमारे गुरु जी हैं वो एक बिल्कुल एक सही रास्ता दिखा रहे हैं और वो सारे प्रमाण के साथ दिखा रहे हैं। सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात ये हो रही है इसमें।
सर, आप एक ऐसे संत के शरण में जा रहे थे जो जेल में है, आपको ऐसा नहीं लगा कि कहीं मैं गलती कर रहा हूँ?
सर एक्चुअली क्या है कि पहले हमने जांचा परखा, वो कहते हैं ना कि एक कबीर साहिब जी ने एक दोहा कहा है कि पानी पियो छान के और गुरु बनाओ जान के। तो उस दोहे के हिसाब से मैंने पहले गुरु को जाना, क्या ये बिल्कुल सही बात कह रहे हैं, तो वो गुरु को जानने के बाद हमने किया। अब इसमें जेल में हो चाहे कहीं हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि उनका ज्ञान बिल्कुल सच्चा है। और ये एक हमें बाद में पता लगा ये एक राजनीतिक षड्यंत्र भी है और उनके ज्ञान का विरोध किया जा रहा है। तो ये है इसमें एक्चुअल बात।
जैसे कि आपने अभी बताया कि Sant rampal ji maharaj का ज्ञान का विरोध किया जा रहा है, सर क्या कारण है सर?
Sant rampal ji maharaj के ज्ञान का विरोध इसलिए किया जा रहा है, एक तो झूठे पाखंडियों की दुकान खुली हुई है, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारा और ये सारे इतने टोना भोपा ये सब अपनी दुकान खोल के बैठे हुए हैं। कोई परेशान जनता मेरे पास आए और मैं इसको झूठा एक दिलासा दूं और कोई रास्ता बचता नहीं है। डॉक्टर के बाद फिर ये भोपा से आने और पंडित इनके चक्कर में आदमी चाहे कैसा भी हो फंसता जरूर है, हंड्रेड परसेंट सिक्योर बात है। इसीलिए जब इनके भोपा सियानों की दुकानें बंद होने लगी, सच्चे ज्ञान का प्रचार होने लगा, जनता तो चलो भोली है उनको तो मालूम नहीं है, लेकिन जो ये पाखंडी लोग हैं जो अपनी दुकान इनकी बंद होने लगी, तो जैसे दुकान बंद होने लगी तो इन सबको क्या भय हो गया कि हमारी तो रोजी रोटी बंद हो जाएगी, हम कहाँ जाएंगे अगर ये ऐसा होने लगा। तो इस कारण से ये पूरा एक षड्यंत्र है। और आर्य समाजों की Sant rampal ji maharaj हमारे गुरु जी ने एक पुस्तक दी, दयानंद सरस्वती ने लिखी सत्यार्थ प्रकाश। तो वो जो पुस्तक है, पुस्तक में गुरुजी ने एक एक चीज खोल के बता दी, देखो इसमें फलाने पेज पर इस तरीके से लिखा हुआ है जो कि बिल्कुल गलत था सामाजिक दृष्टि से भी, और दुनिया उसको फॉलो करती आ रही है। तो उन जब अज्ञान की खाल उतार दी एक तरीके से कह सकते हैं, तो अज्ञान की जब खाल उतार दी तो सारे के सारे जब अपने एक षड्यंत्र इस तरीके से रचा गया है।
सर, आप पढ़े लिखे हैं, एजुकेटेड हैं, लेकिन कुछ लोगों का यह मानना है कि जो Sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा लेते हैं वो अंधश्रद्धा भक्ति के तहत लेते हैं। सर, ये बात कहाँ तक सही है?
अंधश्रद्धा भक्ति के तहत लेते हैं ये तो एक, अब जब श्रद्धा है तो वो तो अंधी होनी चाहिए। और गुरु जी जैसा कि बताते हैं, हमने सुना भी है और एक नॉलेज की बात भी है कि यदि हम हमको किसी में विश्वास ही नहीं है तो विश्वास तो अंधश्रद्धा भक्ति से ही करना चाहिए। और फिर हमने तो उसको सौ बार जांचा परखा है ना, तो इसमें अंधश्रद्धा भक्ति कहाँ रह गई? हमने तो पूरी तरीके से जांचा परखा है, दो तीन महीने तक ग्रंथों को देखा है, गीता को देखा है, एक एक श्लोक को देखा है, सारी चीज देखने के बाद हमें पता लगा ये तो बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो इसमें अंधश्रद्धा व्यक्ति तो हमारे मन के अंदर, अब हमको परमात्मा जब हमने मान लिया और उनका टोटली हर तरफ से जब सही सेट बैठ रहा है तो वही एक रास्ता बचता है और कोई रास्ता भी नहीं है। कहीं भी चले जाएं बस केवल एक ही रास्ता नजर आएगा। कई बार मुझसे लोग पूछते हैं कि यार आपने तो अंधश्रद्धा व्यक्ति है, तो मैंने कहा अंधश्रद्धा व्यक्ति ठीक है, आप जिस दिन भगवान को ढूंढने निकलोगे उस दिन आपको हिसार हरियाणा में ही जाना पड़ेगा और कोई इस पृथ्वी पर रास्ता है ही नहीं, आपको संतुष्टि ही नहीं मिलेगी, वहीं जाकर के मिलेगी।
सर, आप युवा पीढ़ी से बिलोंग करते हैं, तो आप जन समुदाय को क्या संदेश देना चाहेंगे, साथ साथ आप युवाओं को भी क्या कहना चाहेंगे?
युवाओं को यही कहना चाहूँगा, ये चार दिन की चांदनी है, फिर अंधेरी रात, बुढ़ापा सब पर आएगा, एक्सीडेंट किसी का भी हो सकता है, गलत काम किसी के साथ भी हो सकता है, बीमारी किसी को हो सकती है, कैंसर किसी को हो सकता है, किसी भी प्रकार की समस्या कभी भी किसी भी सेकंड कहीं से आसमान से टपक सकती है। क्या आपके पास इसकी कोई कैसी भी सिक्योरिटी है? यदि सिक्योरिटी नहीं है तो चुपचाप भगे चले आए, संत रामपाल जी महाराज से नाम लें, क्योंकि वहीं पर सिक्योरिटी मिलती है इस पृथ्वी पर, और कहीं कैसी भी सिक्योरिटी नहीं है और सच्चा रास्ता भी वही है। इसलिए मैं युवाओं को यही संदेश देना चाहूँगा कि आप जाएं, अपना कल्याण करवाएं, नाम लें और हर तरफ से सुरक्षा प्राप्त करें। वरना आजकल आप अखबार पढ़ते हैं, डेली एक्सीडेंट हो रहे हैं, कोई कैंसर से मर रहा है, कोई किसी बीमारी से मर रहा है, तो इसका एक आपको लास्ट में जाना वहीं पड़ेगा, फिर भी यदि आप अपना बचाव चाहते हैं तो।
सर, Sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा कैसे ले सकते हैं?
Sant rampal ji maharaj के से नाम दीक्षा लेने के लिए आपके टीवी चैनल पर जो आ, कई चैनलों पर सत्संग आता है और नीचे जो है उसमें एक पट्टी होती है और उस पर एक नंबर लिखा होता है, आप उस पर कॉन्टैक्ट करके और Sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा ले सकते हैं।
धन्यवाद सर।
Thank you sir. कहा है कि पानी पियो छान के और गुरु बनाओ जान के, तो उस दोहे के हिसाब से मैंने पहले गुरु को जाना, क्या ये बिल्कुल सही बात कह रहे हैं, तो वो गुरु को जानने के बाद हमने किया। अब इसमें जेल में हो चाहे कहीं हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि उनका ज्ञान बिल्कुल सच्चा है। और ये एक हमें बाद में पता लगा ये एक राजनीतिक षड्यंत्र भी है और उनके ज्ञान का विरोध किया जा रहा है, तो ये है इसमें एक्चुअल बात।